हेलो फ्रेंड्स, Hi-tech Anupam में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कैब से बुक करके आप ज़रूर अपने डेस्टिनेशन तक जाते होंगे, तो आप सस्ते cab book करने के लिए क्या तरीका अपनाते हैं? जैसे कि आप गूगल पर Coupon code सर्च करते होंगे, या फिर आप देखते होंगे कि आपके पास ऐप में कोई 50% डिस्काउंट का या 25% डिस्काउंट का Coupon code आया है नहीं आया, या फिर आप पेटीएम से पेमेंट करते होंगे जिससे कि आपको राइड बुकिंग में डिस्काउंट मिल जाए। लेकिन मैं आज आपको सस्ती से सस्ते cab book करना सिखाऊंगी, वो भी बिना Coupon code के। आप पूरे एक महीने तक cab book कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल नॉमिनल चार्जेस पर। और इसके लिए आपको ये वीडियो शुरू से लेकर आखिर तक देखनी होगी। ये देखिए, कैब से राइड करना डेली का काम आजकल हो गया है, क्योंकि इससे आपको बहुत फ़ायदे होते हैं। मेंटेनेंस चार्ज आपको गाड़ी का नहीं देना पड़ता, और आपको अगर नॉमिनल चार्ज में ये cab book हो रही है तो आपको अपनी गाड़ी से भी ज़्यादा बेनिफिट cab book करके जाने में है। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि किस तरह से आप सस्ते cab book कर सकते हैं। पहले हम एक cab book करके देखते हैं। इस समय 25% का डिस्काउंट मेरे पास चल रहा है, और ये देखिए 25% के डिस्काउंट पर 11-12 किलोमीटर के डिस्टेंस में 81 रुपये रेट मेरे पास आया है। पिकअप स्पॉट यहाँ सेट कर दिया मैंने, और अब मैंने देख, देखा है कि मेरे पास क्या रेट आता है। तो रेट आया था मेरे पास कितना, 81 रुपीज़। अब इसको मैं किस तरह कम कर सकती हूँ 25% लेस होने के बाद भी। ये देखिए मेरे पास अपने आप ही ऑप्शन आ रहा है कि मैं इस राइड की बुकिंग ओनली 69 रुपये में कर सकती हूँ। क्या आपके पास कोई ऐसा ऑप्शन आता है जिसमें आप Cab booking करते हैं? अगर ऐसा ऑप्शन आपके पास भी आता है तो इसका मतलब ये है कि आप एक पास बनवा सकते हैं और पास में आपका रेट आपकी बुकिंग के अकॉर्डिंग आपको पड़ेगा। जैसे कि मैं हमेशा लगभग 10 से 15 किलोमीटर तक के डिस्टेंस के लिए बुकिंग करती हूँ, तो उन्होंने मुझे दिखाया है कि मैं 69 रुपये में Uber go की बुकिंग कर सकती हूँ। जी हाँ दोस्तों, Uber go की। Uber go मतलब 4 पर्सन के लिए बुकिंग, 5 रुपये एक्टिवेशन फीस है। सिर्फ 5 रुपये में एक महीने के लिए 69 रुपये में बुकिंग होगी हमेशा, अनलिमिटेड राइड्स, जितनी मर्जी राइड मैं बुक कर सकती हूँ ओनली सिक्सटी नाइन रुपये में, और एक्टिवेशन फीस सिर्फ 5 रुपये है। इसी तरह आप भी बुक कर सकते हैं। ये आप पर डिपेंड है, Uber पर डिपेंड है कि वो कितने चार्ज आपसे लेगा, पास बन, आपका कितने रुपए में बनेगा। जरूर नहीं है 69 रुपये में ही पास बने। जैसे कि अब मैंने पास बनवाने के बाद 69 रुपये में ये मेरी cab book कर ली है, और ये सिर्फ Uber go पर अप्लीकेबल है। देखिए Flat fare रजिस्टर्ड और Uber go यहाँ पर सेट है, मतलब कि ये सिर्फ Uber go पर ही अप्लीकेबल है।
तो, तो दोस्तों ये जरूर नहीं है कि सिक्सटी नाइन रुपये ही लगेंगे, चार्ज आपको कम भी लग सकते हैं, जैसे फोर्टी रुपये में भी आपकी बुकिंग हो सकती है, लेकिन आपके राइड का डिस्टेंस है ना, ये इसमें मैटर करता है कि वो कितना डिस्टेंस है। तो आप किस तरह से पास बना सकते हैं, अपने राइड उसमें जाए, ऐप में जाएँ और वहाँ राइड पास का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करें। उसके बाद ये देखिए, ये आपके डिस्टेंस के अकॉर्डिंग जैसे आप अक्सर जाते हैं उसके हिसाब से बताएगा कि आपको कितने रुपए में ये पास मिलेगा। यानी कि हर बार आप जब भी बुकिंग करेंगे पूरे एक महीने के लिए तो आपको सिर्फ सिक्सटी नाइन रुपये चार्ज देना होगा। ये देखिए, तो आपने कैसे बुकिंग पास बनाना है, या तो आपके पास अपने आप ऑप्शन आएगा या फिर आप क्या करेंगे, थ्री लाइन्स पर क्लिक करेंगे और वहाँ पर राइट पास पर क्लिक करके पाँच रुपये में एक्टिवेशन फीस है, या पेटीएम से पेमेंट करें या फिर आप कैश पेमेंट करें, जैसे भी आप पेमेंट करें ये हर तरह से एप्लीकेबल होगा। धन्यवाद दोस्तों, Hi-tech Anupam के साथ बने रहें। चैनल को लाइक शेयर और वीडियो को भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोई भी क्वेरी हो इस वीडियो से रिलेटेड या फिर किसी भी वीडियो से रिलेटेड, आप मेरे, मेरे पास कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें। जो ये एरिया है इस एरिया में के लिए राइड पास बना हुआ है, इस तरह से आपको वो दिखाया जाएगा कि किस एरिया के लिए राइड पास बना, बना हुआ है। एक बार हम फिर देखते हैं कि जैसे कि मैंने वो दस किलोमीटर के लिए बुकिंग की थी, अब देखते हैं पंद्रह किलोमीटर के लिए बुकिंग करते हैं तो भी क्या मुझे वही डिस्टेंस दिखाएगा। तो इसके लिए मैं दोबारा एक बार जज करने के लिए और आपको दिखाने के लिए ये दोबारा बुकिंग कर रही हूँ। ये देखिए, जो ये डिस्टेंस है ये लगभग पंद्रह किलोमीटर तक का है। ये देखिए, फिर एक सीट के लिए सिक्सटी फोर रुपये और Uber go के लिए जहाँ फोर सीट है वहाँ सिक्सटी नाइन रुपये, यानी कि बहुत फायदे का होता है, फायदे का काम है। धन्यवाद दोस्तों, Hi-tech Anupam के साथ बने रहें।